LotusAyurvedaIndia में आपका स्वागत है। मैं हूं UtpalChaudhary। आज हम बात करेंगे आयुर्वेद के अनुसार दूध के साथ नहीं करना चाहिए इन नौ चीज़ों का सेवन। अगर आप इन नौ चीज़ों का सेवन दूध के साथ करेंगे तो हो सकते हैं बड़े नुकसान आपको। तो क्या है, कैसा है, मैं आपको बता रहा हूं। तो आइए शुरू करते हैं। सर्दियों से कई सारी बीमारियां का इलाज आयुर्वेद के जरिए किया जाता है। ये न केवल स्वास्थ्य समस्याओं से राहत देता है बल्कि उन्हें जड़ से खत्म करने में भी मदद करता है। इसी प्रकार आयुर्वेद में स्वस्थ खानपान की और भी ज़्यादा ध्यान दिया जा दिया गया है। आयुर्वेद में कहा गया है कि दूध एक आवश्यक पेय पदार्थ है, लेकिन इसके साथ कुछ चीज़ों का सेवन करने से आपको स्वास्थ्य समस्याएं हो सकती हैं। तो मैं आपको बता रहा हूं क्या प्रॉब्लम हो सकती है। आयुर्वेद के अनुसार दूध के साथ ना करें इन नौ चीज़ों का सेवन। जैसे दूध और मछली। दूध के साथ मछली खाने से कई लोगों को पाचन से जुड़ी समस्याएं हो जाती हैं। वहीं अगर किसी को एलर्जी रहती है तो इन दोनों के सेवन से खुजली और जलन हो सकती है। इसलिए दूध के साथ मछली का सेवन नहीं करना चाहिए। दूध के साथ खट्टे फल। दूध के साथ खट्टे फल जैसे कि संतरा, नींबू और अंगूर खाने से पाचन संबंधी समस्याएं हो सकती हैं। वहीं इसके सेवन से उल्टी, पेट दर्द और दस्त की परेशानी भी हो सकती है। इसलिए फल दूध पीने से कुछ घंटे पहले या बाद में पीना चाहिए। दूध और केला। दूध के साथ केला खाना काफ़ी पुराना फूड कम्युनिकेशन है, लेकिन कुछ लोगों को इससे पाचन खराब होने की समस्या हो सकती है। वहीं कुछ लोगों को सर्दी, खांसी, स्किन रैशेस या पेट में गैस होने की समस्याएं भी हो सकती है। दूध के साथ खरबूजा। दूध के साथ खरबूजा खाने से पाचन तंत्र को नुकसान हो सकता है। खरबूजा खरबूजा का फीका और दूध का मीठा स्वाद बॉडी में टॉक्सिन बनाते हैं, जिससे पाचन खराब भी हो जाता है। साथ ही पाचन क्रिया को धीमा भी कर सकता है। दूध के साथ जड़ों वाली सब्जियां। दूध के साथ कुछ सब्जियां जैसे कि मूली, गाजर, शलजम खाने से शरीर को नुकसान हो सकता है। ये चीज़ें दूध को पचाना भी मुश्किल बना देती हैं। दूध के साथ मीट। दूध के साथ मीट का सेवन करने से शरीर में टॉक्सिन्स बन सकते हैं। इन दोनों के ही गुण अलग अलग होते हैं, इस कारण इनके सेवन से आपको अपच या पेट दर्द जैसी समस्या हो सकती है। दूध के साथ हरी सब्जियां। दूध के साथ हरी सब्जियां जैसे कि पालक, मेथी खाने से भी शरीर को नुकसान होता है। वहीं हल्के रंग की हरी हल्के रंग की सब्जियां पचने में थोड़ी मुश्किल कर सकती हैं। इनके सेवन से एसिडिटी और पेट दर्द भी हो सकता है। दूध के साथ नमक। अगर आपको स्किन एलर्जी या त्वचा संबंधित समस्या रहती है तो दूध के साथ इनका सेवन करने से परेशानी ज़्यादा बढ़ सकती है। दूध के साथ ब्रेड। अधिकतर लोग सुबह नाश्ते में दूध ब्रेड लेना पसंद करते हैं, लेकिन ब्रेड में मौजूद खमई पाचन को और भी नुकसान करने का काम करता है। तो ये था हमारा आज का वीडियो। तो दूध के साथ क्या क्या सेवन नहीं करना चाहिए मैंने आपको बताया है। तो आप अपनी हेल्थ का ख्याल रखें और वीडियो पसंद आता है तो वीडियो लाइक करें, फैमिली फ्रेंड में वीडियो शेयर भी करें। धन्यवाद।